अपने लैपटॉप खरीद रहे हैं, अपनी गाड़ियाँ खरीद रहे हैं, अपने जो है सोफा सेट खरीद रहे हैं या फॉरेन के टूर्स में जो है विजिट कर रहे हैं। इस तरह के कई सारे आरोप पीछे अखबारों में पढ़ने को मिले हैं।
इतना तक ये आगे बढ़ गए कि जो बिल्डिंगें हैं हॉस्पिटल हेल्थ डिपार्टमेंट की, उन बिल्डिंगों का किराया भी वो रोगी कल्याण समिति को देने लग गए। रोगी कल्याण समिति ऐसी है कि उसके ऊपर ना कोई किसी का कंट्रोल है, ना कोई ऑडिट होता है, ना उस पैसे की कोई सैंक्शन होती है। सीएजी को उस इसका कोई पता नहीं। हायर एजुकेशन में भी था ये। हायर एजुकेशन में क्या कर रखा था इन्होंने, अपने जो फंड्स जिनके पास फीस वगैरह इकट्ठी होती है, उसमें से कुछ पैसे इन्होंने एक सोसाइटियाँ बना के उसको देने शुरू कर दिए और वहाँ से ये स्टाफ रिक्रूटमेंट करने लगे, जिसका कोई ऑडिट नहीं, कोई सीएजी के ऑडिट नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं था।
Arth Parkash के दर्शकों को नमस्कार। हम एक नए मुद्दों के साथ जो है आपके साथ हमेशा आ, साथ आते रहे हैं और इसी कड़ी में आज हम चंडीगढ़ प्रशासन के जो अलग-अलग महकमे हैं वो किस तरह से जो है सोसाइटीज बनाकर एक भ्रष्टाचार को जन्म दे रहे हैं और लगातार घपलों पे घपले इन सोसाइटियों की मार्फत हो रहे हैं, धन का मिसयूज किया जा रहा है। उस मुद्दे के बारे में बातचीत करने के लिए जो है हमारे साथ आ, सोशल एक्टिविस्ट और आरटीआई एक्टिविस्ट आर के गर्ग जी आए हैं, जिन्होंने आरटीआई में सोसाइटियों की इस घपले को लेकर बहुत सारे खुलासे किए हैं। उन्हीं खुलासों को लेकर हम इनसे बातचीत करते हैं। इन सोसाइटियों के ऊपर अब जो है जो मिसयूज की बातें सामने आ रही थी वो कहीं ना कहीं अब एक रोक लगाने का काम प्रशासन ने किया है। आइए आर के गर्ग जी से जानते हैं कि किस तरह से ये सोसाइटियां घपला कर रही थी और किस तरह से अब इनके ऊपर रोक लगी है। गर्ग साहब,
पहले तो Arth Parkash का बहुत बहुत धन्यवाद कि इस इशू पे इन्होंने टाइम निकाला है। ये काफ़ी लंबी लड़ाई है, बहुत सालों से चल रही है। तो हमें ये पता लग लग रहा था कि चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के बहुत सारे डिपार्टमेंट्स ने अपनी सोसाइटियाँ बना रखी हैं और उन सोसाइटियों को पब्लिक प्रॉपर्टी यूज़ करने के लिए दे रखी है और उन सोसाइटियों को ग्रांट्स भी मिलती हैं और जो पैसा वहाँ पे कमाया जाता है वो उन सोसाइटियों में ही रह जाता है। उन सोसाइटियों के जो बिल्डिंग्स और जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर दे रखा है उसकी रिपेयर मेंटेनेंस का खर्चा भी पब्लिक फंड से जाता है, लेकिन उसकी कमाई सारी वो कहीं बाहर जाती है, उनके अपने खातों में जाती है। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ india में इसको जमा नहीं होता ये। तो हमने काफ़ी बार ये, बहुत बार ये पॉइंट आउट किया है और ये लगातार हम इस पे एक एक दो दो आरटीआई में इंफॉर्मेशन लेके उसकी स्टोरीज करते रहे हैं। लेकिन अब देखने में ये आया था कि कुछ सालों से लगभग हर एक डिपार्टमेंट ने अपनी एक अलग से सोसाइटी बना ली। तो सोसाइटी से एक होता क्या है कि डिपार्टमेंट खुद पंगु हो जाता है, वो खुद काम कुछ नहीं करता, वो सारा काम सोसाइटी करती है। सोसाइटियों में ही सारे एम्प्लॉय सारे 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 पैसे सब कुछ वहीं पे जाता है, सब कमाई वहीं पे जाती है और वहीं से उसका फिर मिसयूज होता है। सबसे बड़ी बात यह है कि इन सोसाइटियों के ऊपर सीएजी का जो कंट्रोलर ऑफ अकाउंट्स है इंडिया गवर्नमेंट का, उसका कोई कंट्रोल नहीं रहता, उसका कोई ऑडिट नहीं होता। और कुछ समय तक पहले का मुझे याद है कि 2016-17 तक तो इन सोसाइटियों का बिल्कुल ही कोई ऑडिट नहीं होता था। 16-17 में फिर मैंने जब ये बहुत सारी पॉइंट आउट हुई खासकर स्पिक के बारे में, तो फिर इनका ऑडिट होना शुरू हुआ। लोकल ऑडिट डिपार्टमेंट ने ऑडिट शुरू किया, लेकिन वो भी कोई प्रभावशाली नहीं रहा, क्योंकि उसने जो ऑडिट किया था, इन लोगों ने उस ऑडिट का जवाब ही साल साल, दो दो साल, तीन तीन साल जवाब नहीं दिया। तो ये मुद्दा चलता रहा। हमने फिर ये जब देखा कि बार बार प्रशासन को लिखा, तो फिर हमने जब ये देख के भी ये कुछ कर नहीं रहे हैं, तो मैंने 10 मई 2023, यानी कि एक साल से ज़्यादा हो गया, फिर मैंने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में ये लिख के भेजा पूरा मसला, और उसमें मैंने पूरा ये लिखा कि चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन बड़े सिस्टमेटिक तरीके से जो कमाई है, जो कमाई आती है, रेवेन्यू आता है, उसको डाइवर्ट कर रही है और काफ़ी सालों से कर रही है। उसके अंदर मैंने स्पेसिफिकली लिखा है इनको कि जैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की है, स्पिक टूरिज्म की स्टेप्स है, चंडीगढ़ हाउसिंग बोर्ड को जैसे 123 एकड़ ज़मीन 18 लाख रुपए पर एकड़ के हिसाब से दे रखी है बहुत साल पहले, लेकिन आज तक उन्होंने उस ज़मीन का कोई यूज़ नहीं किया। आमतौर पे अगर किसी नागरिक को अगर अलाट करते हैं हाउस, तो उसको लिमिट होती है कि दो या तीन साल में, चार साल में उसको बनाना होता है, वरना वो रिज्यूम करने की बात आती है। लेकिन इन्होंने वो रिज्यूम नहीं करी और आज भी वो प्रॉपर्टी उन्हीं के पास है। तो ये इस तरह से मिसयूज हुआ। फिर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है, उन्होंने एक अपनी कॉरपोरेशन बना रखी है, उसको कुछ बिल्डिंग दे रखी है किराए पे, ना बिल्डिंग उनको हैंड ओवर कर रखी है, उस बिल्डिंग से वो किराया कमा रहे हैं। मेरा सवाल हमेशा ये रहता है कि पब्लिक प्रॉपर्टी अगर किसी कॉरपोरेशन को, एसोसिएशन को या किसी सोसाइटी को दे रखी है, उसकी जो इनकम है वो इनकम तो कम से कम सरकार के खाते में आनी चाहिए, जो ये सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट में नहीं आ रही। स्पिक में ये इशू मैंने उठाया था तो उन्होंने करोड़ों रुपए जो उस कमाई के, ऐसी कमाई के थे, वो जमा करवा लिए थे। उसके बाद जो है ना, ये जैसे इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की रॉक गार्डन सोसाइटी है, हेल्थ की जो है ना एक रोगी कल्याण समिति है। रोगी कल्याण समिति में इन्होंने पैसे जमा करने शुरू कर दिए, इनकम जो हॉस्पिटल की हो रही है वो वहाँ जमा करनी शुरू कर दी। इतना तक ये आगे बढ़ गए कि जो बिल्डिंगें हैं हॉस्पिटल हेल्थ डिपार्टमेंट की, उन बिल्डिंगों का किराया भी वो रोगी कल्याण समिति को देने लग गए। रोगी कल्याण समिति ऐसी है कि उसके ऊपर ना कोई किसी का कंट्रोल है, ना कोई ऑडिट होता है, ना कोई उस पैसे की कोई सैंक्शन होती है, सीएजी को उस इसका कोई पता नहीं लगता। तो ये सारी चीज़ें जब मैंने पॉइंट आउट करी, फिर इन्होंने ये पुलिस वेलफेयर, पुलिस का डिपार्टमेंट है, उसके पास भी फंड्स हैं, सोसाइटीज़ हैं। एमेनिटीज़ फंड एक बना रखा है उन्होंने कुछ साल पहले, एक बैंड फंड था, कुछ साल पहले एक रिक्रूटमेंट फंड भी था इनका, जिसमें रिक्रूटमेंट के पैसे आते थे सारे। तो इस तरह से वो उनके भी फंड्स हैं। तो फिर ये मेरे इसके रिप्रेजेंटेशन प्राइम मिनिस्टर को होने के बाद फिर प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से ये लेटर इनको फाइनेंस सेक्रेटरी को, चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन को भेजा। चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन ने पूरा एक साल उसके पीछे लगाया और बहुत सारी उन्होंने देखा भी क्या क्या कुछ हो रहा है।
हम्म, हम्म।
तो जब उनको लगा कि ये बात बिल्कुल सही है कि फंड्स डाइवर्ट हो रहे हैं, तो इन्होंने फिर एक करेक्टिव स्टेप लेते हुए चौदह पाँच यानी कि लगभग एक साल के बाद, मेरी रिप्रेजेंटेशन के एक साल के बाद, इन्होंने जो भी डिपार्टमेंट मैंने उसमें पॉइंट आउट किए थे, जैसे ये डायरेक्टर सोशल वेलफेयर है, कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट है, टूरिज्म है, chief executive Chandigarh housing board है, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है रॉक गार्डन के लिए, हायर एजुकेशन, ये हायर एजुकेशन में भी था। ये हायर एजुकेशन में क्या कर रखा था इन्होंने, अपने जो फंड्स जिनके पास फीस वगैरह इकट्ठी होती है उसमें से कुछ पैसे इन्होंने एक सोसाइटियाँ बना के उसको देने शुरू कर दिए और वहाँ से ये स्टाफ रिक्रूटमेंट करने लगे, जिसका कोई ऑडिट नहीं, कोई सीएजी के ऑडिट नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं था। तो उनको भी ये बंद करने के लिए बोल दिया, हेल्थ वालों को भी बंद करने के लिए बोल दिया, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी स्पिक के लिए उसको भी बंद करने के लिए इन्होंने बोल दिया। और आखिर में एक सोसाइटी और इसके बीच में कॉरेस्पॉन्डेंस में आई ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट को भी बंद करने के लिए बोला। लेकिन यहाँ एक बात इस सारे जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिली है उससे ये कुछ पता लगा कि जैसे ट्रांसपोर्ट है, उसकी सीटीयू है चंडीगढ़ ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग, उसकी अपनी एक सोसाइटी है, उसके बारे में यहाँ पे कोई वेरवा नहीं आया। उस सोसाइटी में भी इन्होंने बहुत सारी बसें वगैरह ट्रांसफ़र कर रखी हैं और उसमें से फॉरेन विजिट भी हुई है, ये मेरे को पता लगा है। इसके अलावा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट की भी सोसाइटी है और भी काफ़ी जगह से ये पता लगता है कि और काफ़ी सारी सोसाइटी है। अब ये सारा एक करेक्टिव स्टेप चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन ने लिया है, लेकिन मेरी उसके अंदर पूरी सेटिस्फेक्शन अभी नहीं है, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि जितना इन सोसाइटियों ने जो मैंने पॉइंट आउट किया है या इसके अलावा और बहुत सारी सोसाइटी हैं, उन्होंने जितना पैसा कमाया है वो सारा पैसा कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में जमा होना चाहिए।
एक बात बताएँगे अपना आर के गर्ग जी की ये जो सोसाइटियों के पैसे से मिसयूज हो रहा है आ, किस तरह का मिसयूज हो रहा है? और आ, जो आ, ऐसे भी आरोप लग रहे हैं कि अधिकारी जो हैं इसी सोसाइटियों की मार्फत अपने लैपटॉप खरीद रहे हैं अपनी गाड़ियाँ खरीद रहे हैं अपने जो है सोफा सेट खरीद रहे हैं या फॉरेन के टूर्स पे जो है विजिट कर रहे हैं इस तरह के कई सारे आरोप पीछे अखबारों में पढ़ने को मिले हैं। इसके बारे में आपका क्या कहना है?
ये आप जो आरोप नहीं, ये सच्चाई है, क्योंकि इन सोसाइटी के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं था किसी का, इनको कोई सैंक्शन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। इनके जो पैसा है सोसाइटी के पास वो हर काम के लिए इजीली अवेलेबल होता है, तो इसलिए इसमें से जो खर्च करने के लिए, पैसा लेने के लिए किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं होती। ये आपने बिल्कुल सही कहा कि ये बिल्कुल ये अगर जब मैं इसलिए सीएजी का ऑडिट मांग रहा हूँ इसके अंदर कि हमें पता लगेगा कि इसमें से कितनी गाड़ियाँ खरीदी गई, लैपटॉप खरीदे गए, मोबाइल खरीदे गए या फॉरेन विजिट की गई है सारे की सारी, क्या वो विजिट्स ऑथराइज थी या नहीं थी, वो सारी चीज़ों का पता लगा। इसलिए मैं इसमें से ये सीएजी ऑडिट मांग रहा हूँ। तीसरी जो सबसे ज़रूरी डिमांड ये है कि जहाँ मैंने ये पॉइंट आउट किया था वहाँ एडमिनिस्ट्रेशन ने लेटर इशू कर दिया, और लेटर मैं एक लेटर पढ़ देता हूँ ताकि ये भी आपके दर्शकों को ये पता लग जाएगा। एक ये लेटर सारे एक जैसे लेटर हैं, इसमें ये लिखा हुआ है कि it is requested to ensure that the income revenue generated by society under your control is retained in the society's account with the prior permission of Ministry of Home Affairs, Government of India. Otherwise, it is considered the diversion of income from the Consolidated Fund of India and it is not permissible. दूसरी चीज इन्होंने लिखा है कि in absence of approval of Government of India MHA for retention of income with the revenue generated by the society, the same may be ensured to be credited to the Consolidated Fund of India as early as possible. Besides, it may, it may also be ensured that the audit of the society shall be carried out regularly. So ये ऑर्डर इशू किया हुआ है, तो इस ऑर्डर के तहत मैं ये चाहता हूँ कि ऐसा जो ऑर्डर है एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर इशू हो जो चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के सारे डिपार्टमेंट के ऊपर लागू हो जाए, क्योंकि ये जो सिर्फ पीस मिल जो है ना उससे बात नहीं बनेगी, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी भी वो सोसाइटियों का फ़ायदा उठाते रहेंगे और ये काम फिर चलता रहेगा।
गर्ग साहब, आप कितनी देर तक आपने जो है कब से ये लड़ाई लड़ रहे हो सोसाइटीज की जो घपले वाली है, और जो ये ऑर्डर अभी जारी हुआ है कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से कि अगर वो फंड को नहीं बताएँगे या डाइवर्ट करेंगे तो उसका डाइवर्शन माना जाएगा और माना जाएगा कि ये जो है आप रिकॉर्ड पे दिखाना नहीं चाह रहे और कहीं ना कहीं इसका मिसयूज हो रहा है। तो मैं जानना चाहता हूं कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को क्या ये अभी पता लगा या कि उनको पहले से ये इंटीमेशन दी जाती रही?
नहीं, देखिए, पहले ये मुझे जहाँ तक याद है ये कोई पंद्रह सोलह सत्रह साल की बात हो गई है जब से मैं ये चीज़ खबरें कर रहा हूँ। और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर को क्योंकि जो जो भी खबरें छपती हैं, जो भी जाती हैं, बजट के बारे में जाती हैं, प्रशासन को और दूसरे भी जो भी इदारे हैं, हर तरह के इदारे आपको पता है, मीडिया से जो सारी खबरें उन तक पहुंचती हैं। लेकिन ये पहली बार हुआ है कि उन्होंने इस चीज़ को, शिकायत को मद्देनज़र रखते हुए ये एक अच्छा ऑर्डर इशू किया है। और मुझे ऐसा लगता है कि चंडीगढ़ प्रशासन ने ये जो ऑर्डर इशू हुआ है, अगर ये ठीक तरीके से इसको लागू होगा तो ये चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन का ऑर्डर दूसरे स्टेटों के लिए भी और जो स्टेट हैं उनके लिए भी एक उदाहरण बनेगा कि जैसे इन्होंने एक भ्रष्टाचार पे कह लो या गलत एक्टिविटी पे कंट्रोल करने की कोशिश करी है, वो वो भी करें दूसरे लोग।
मिसाल बने। तो ये थे हमारे साथ सोशल एक्टिविस्ट और आरटीआई एक्टिविस्ट आर के गर्ग, जिनका कहना है कि सोसाइटियों का जो ये तौर तरीका है, जो अनियमितताएं इसमें चल रही हैं, उन पे लगाम लगाने का जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से कदम उठाया गया है, अगर चंडीगढ़ प्रशासन इसे एक अच्छे तरीके से लागू करेगा तो ये अपने आप में दूसरे राज्यों के लिए भी मिसाल बनेगा कि सोसाइटीज का पैसा जो है वो सरकारी फंड में पहले जाना चाहिए और उसका बाकायदा ऑडिट होना चाहिए ताकि लोगों के सामने एक पारदर्शी व्यवस्था सामने आए। साजन शर्मा, अर्थ प्रकाश के लिए चंडीगढ़ से।